हर्याना के जीन जिले के रुस्तम जोटे ने हिमाचल के नॉनी में आयोजित प्रतियोगिता में क्रिशक रत्न अवड जीता है प्रतियोगिता में रुस्तम ने पहला और पंजाब के मोदी बुल ने दूसरा अस्थान हासिल किया केंद्रिय पशुपालन मंत्री ने रुस्तम जोटे को सम्मानित किया आपको जानकर हैरानी होगी कि 6 बार अंतराश्री अस्तर पर भारत का नेतरत्व करने वाला रुस्तम 26 बार का नैशनल चैंपियन है और 100 से जादा प्रतियोगिताओं में भाग ले चुका है जोटे का मालिक दलिल जांगला जोटे की बच्चे की तरह देखरेक करता है जोटे की कीमत भारत में 11 करोड लग चुकी है लेकिन मालिक का कहना है कि ये परिवार का अभिण अंग है इसको कभी नहीं बेचेंगे इसका आधार कार्ट बनवाकर इसको परिवार का सदत से बनाएंगे लगाई जाते हैं जो इसकी सीमन एवरेज है उसमें बारसरकार दवारा 11 क्रोड रुपे की कीमत लगाई जा चुकी है तो इसे बेच कुछ ने रहे हैं अधार कार्ट बनवाकर अपने घर के रासनकार में साम्मिल करते हैं रुस्तम की हुचाई 5.5 फीट और 14.9 फीट लंबाई है रुस्तम प्रतिदिन 300 ग्राम देसे घी, 3 किलो चना, 10 किलो मेथी, 100 ग्राम बादाम, 5 किलो दूद, 3.5 किलो गाजर खाता है पूरा परिवार अपने बच्चों से जदा रुस्तम की देखरे करता है दलेल का पूरा परिवार रुस्तम के पालन पोशन में लगा हुआ है राश्ट्रिय डेरी अनुसंधान संस्थान द्वारा ही मुर्राह नसल के इस जोटे का नामकरण किया हुआ है पूरा परिवार अपने बच्चों से जदा रुस्तम की देखरे करता है दलेल ने बताया कि रुस्तम की कीमत 11 करोर रुपे लग चुकी है लेकिन उन्होंने इसे बेचने से इंकार कर दिया दलेल ने बताया कि रुस्तम की माँ अभी भी उसके पास है जिसके पास 25.530 किलोग्राम दूद निकालने का रेकॉर्ड है हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद